नमस्कार। मकर राशि। मकर राशि वाले बहुत ही बुद्धिमान, चालाक और मौकापरस्त होते हैं। मकर राशि पृथ्वी तत्व की राशि और स्वामी इनका शनि है। अगर बुध बहुत अच्छा है हुआ तो मकर राशि वालों का बहुत आप बुद्धिमान होंगे और आप धनवान तो बहुत होते ही हैं। आप चांदी का चम्मच लेकर पैदा होते हैं। चूँकि पृथ्वी तत्व की राशि है मकर राशि, इसलिए आप अपनी विषय में माहिर होते हैं। अगर आप ज्योतिषी हैं तो आप ज्योतिष के क्षेत्र में माहिर होंगे। अगर आप टीचर हैं तो टीचिंग के क्षेत्र में माहिर होंगे। बस अपने क्षेत्र में आप माहिर होंगे। अगर इनकी आपकी अहंकार सबसे बड़ी आपकी कमजोरी होती है, इनको आपकी योग्यता का घमंड होता है। आप अपने अहंकार को कम करें, वरना योग्यता चली जाएगी, योग्यता काम ना आएगी आपकी। ये आपका, आपको ईश्वर की कृपा से मिला है, अहंकार से आप बचें, आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। आप सलाह लेकर एक पन्ना ना जरूर धारण करें कि बुद्धि सही रास्ते पर चलेगी, भटकाव नहीं होगा। आप भगवान सूर्य की उपासना करें, बहुत फलदायी होगा, आपकी आयु लंबी होगी, स्वास्थ्य बेहतर होगा। अपने खान पान, वाणी, अहंकार पर आप काबू रखें, जीवन में आसानी से आप सफलता पाते जाएंगे। आप पैसों का इन्वेस्टमेंट चांदी, सफ़ेद चीज़ में करें। आप बृहस्पतिवार के दिन पैसों का निवेश ना करें, आप बचें। आप अपने कैरियर में सफलता के लिए धानी रंग प्लस ब्लू रंग के कॉम्बिनेशन वाला रुमाल का इस्तेमाल करें। अगर आप शनि का यंत्र जीवन में संघर्ष कम करने के लिए धारण करते हैं तो ये यंत्र लोहे पर बना हुआ वर्गाकार आकार में नौ खाने होंगे, उसमें अंक लिखे होंगे। अंगूठी या फिर आप गले में धारण करें नीले रंग के धागे में, तो जीवन में जो उतार चढ़ाव है, दुर्घटना, सेहत की समस्या है, आप इन सभी चीज़ों से बचे रहेंगे। आप मान सम्मान की प्राप्ति के लिए रविवार का व्रत जरूर रखें। गुड़ का दान नियमित रूप से कीजिए, गरीब को या फिर आप गाय को खिला दें, या गाय नहीं मिलती है तो मंदिर में दान दे दें। अगर आपके जीवन में संघर्ष है तो आप संघर्ष कम करने के लिए चांदी का छल्ला या कड़ा जरूर पहने। बहुत सारे पीपल के वृक्ष लगाएं। आपके पास पैसे तो बहुत होते हैं, संघर्ष बचाने को लेकर होता है, करना पड़ता है, इसलिए आप प्लीज़ अगर आपकी कुंडली में मंगल भारी हो या मंगल खराब हो तो अगर मकर राशि वालों को जीवन में किसी भी तरह का सुख मंगल से ही प्राप्त होता है। सुख सुख हो या दुख, धन की प्राप्ति भी मंगल से ही संबंध रखती है। मंगल भारी हो तो जीवन में कोई न कोई समस्या बनी रहती है। अगर ऐसा है तो आप सुंदर कांड का पाठ, सुंदरकांड का पाठ शनिवार और मंगलवार के दिन शाम के समय करें या फिर ऑडियो सुन लें, उससे भी काम चल जाएगा। मंगलवार के दिन निर्धनों को हलवा पूरी खिलाएं या दे दें। अगर आप अपने पहनावे में बदलाव करेंगे तो बहुत अच्छे परिणाम आपको मिलेंगे। आप अपने पहनावे पर आमतौर पर युवावस्था में ध्यान नहीं देते, पर जैसे जैसे उम्र होते जाता है आप ठीक, अपने आप ठीक हो जाता है। आप अपनी उम्र के अनुसार पहनावा रखें तो बेहतर होगा। अगर आप सात मुखी रुद्राक्ष जो सप्तऋषि का स्वरूप है, आप अगर इसको मारक दशाओं में पहनेंगे तो लाभप्रद रहेगा। मकर राशि वायु तत्व की राशि है। चांदी आपके लिए सामान्य फल देने वाला धातु है, आप इसे धारण कर सकते हैं। अब हम आपको आपके वैवाहिक जीवन के बारे में बताएंगे। आपका वैवाहिक जीवन आमतौर पर अच्छा होता है, मगर अगर आप खुद गड़बड़ ना करें तो आप मेष, कर्क, तुला, कुंभ ये आपकी मित्र राशियां हैं, इनसे आपका विवाह बहुत उत्तम रहेगा। सिंह, धनु, मीन शत्रु राशियां हैं, इनसे विवाह करने से आप बचें। वैवाहिक जीवन में अगर समस्या है तो चंद्रमा को जल दें और चांदी को किसी न किसी रूप में जरूर धारण करें। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक कर सब्सक्राइब करें। Thank you दोस्तों। हम सेकेंड पार्ट में फिर मिलेंगे और ढेर सारी मकर राशियों के बारे में, राशि के बारे में जानकारी लेकर और उपाय लेकर, जिससे आपकी जीवन की तमाम मुश्किलों से आपको बाहर होने में, आपकी समस्या जो है उससे निजात पाने में आपको मदद मिलेगी। Thank you.